इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस विडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस विडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। गैप्राइडम शून ने दशमलव पांच टैबलेट इयार मधुमेह विरोधी दवाओं के नाम से जाने वाली दवाओं की एक श्रेनी से संबंध रखता है। यह वयसकों में टाइप दो मधुमे के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दो दवाओं का एक सयोजन है। आपका डॉक्टर टै करेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर आपके रक्ट शरकरा के स्तर के अनुसार काम करने के तरीके के अनुसार बदल सकती है। भले ही आपको अच्छा लगे या आपका बलड शुकर लेवल नियंतरित हो इस दव हो सकता है। याद रखे कि यह एक उपचार कारेक्रम का केवल एक हिस्सा है जिसमें स्वस्थाहार, नियमित व्यायाम और आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए। आपकी जीवनशेली मधुमे को नियंतरित करने में एक बड़ प्राना, सिर्दर्द और कपकपी होने के संकेतों को पहचानते हैं और जानते हैं कि इससे कैसे निपटना है। इसे रोकने के लिए नियमित भूजन करना महत्वपूर्ण है और हमेशा अपने साथ ग्लूकोज का एक तेज अभिनेस रोत जैसे शरकरा युक्ट भूजन य दस्थ, पेट दर्द, सिर्दर्द और उपरी श्वास नलिका में संक्रमन शामिल हैं। कुछ लोगों को लग सकता है कि उन्होंने इस दवा से वजन बढ़ाया है। यदि आपको टाइप 1 डाइबिटीज मिलिटिस है, यदि आपको डाइबिटिक कीटो एसिडोसिस, यान नहीं हो सकता है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। आपके रक्ट शरकरा के स्तर की नियमित रूप से जांच की जानी चाहिए और आपका डॉक्टर आपके रक्ट कोशिकाओं की संख्या और यकृत के कारे की निग्रानी के लिए रत्परीक्षन की सलाह भी दे सकता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।